Fingerprint lock option not showing. तो भाई लोग, यदि तुम भी अपने किसी भी फ़ोन के ऊपर कुछ इस तरीके से fingerprint lock लगाना चाहते हो, जैसा कि आप सभी चेक करो, काफ़ी कमेंट आए कि भाई मेरे फ़ोन में सेटिंग में जाके fingerprint lock option क्यों शो नहीं कर रही है, एंड जिनके फ़ोन में शो नहीं कर रही तो वो कैसे इस फीचर को ऑफिशियली गेट करेंगे। स्वागत है आप सभी का एक और नई शानदार वीडियो में। I hope आप सभी बढ़िया ही होंगे। चलो आपको गाइड करते हैं कि भाई यदि आपके पास किसी भी कंपनी का फ़ोन है एंड आपका ये जो ऑप्शन है वो मिस आउट हो चुका है या फिर शो ही नहीं कर रहा है, तो कैसे तुम यहाँ पे fingerprint lock को लगाओगे। देखो ये जो वीडियो सभी यूज़र्स के लिए होने वाली है, चाहे तुम्हारे पास वीवो, रियलमी, ओप्पो, सैमसंग किसी भी कंपनी का फ़ोन है एंड यूज़ कर रहे हो, redmi का भी है, किसी का भी, ठीक है। तो सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग शो कर देता हूँ, ज़्यादा वीडियो को लेंथ नहीं रखूँगा। तो आपको क्या करना है, जैसे कि मैं यहाँ पे दिखाता हूँ, मेरे पास टोटल दो फ़ोन है, आपको कैसे ये ऑप्शन को ढूंढना है। तो आप लोग यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्डिंग को जो है फॉलो करना चालू कर दो, मैं आपको गाइड कर देता हूँ कैसे आपको इस फीचर को ढूंढना है, ठीक है। वीडियो हेल्पफुल लगे तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर पहली बार हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को डेफिनेटली ऑल पे सेट कर दो। तो अभी आपको क्या करना है, चेक करो, मेरे पास ये जो है रियलमी का डिवाइस है, मैं आपको बताता हूँ। सेटिंग्स के ऊपर जाओ एंड यहाँ पे तुम्हें क्या करना है, यदि मिस आउट हो गया ये फीचर तो आपको यहाँ पे एक सर्च बार मिलता है, यहाँ पे क्लिक कर लो। अदरवाइज तुम जो है स्क्रॉल डाउन करो एंड यहीं पे तुम्हें एक जो है सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी मिल जाएगी। प्राइवेसी पे क्लिक करोगे तो इस तरीके से तुम्हें जो है काफ़ी सारे फीचर्स मिल जाएंगे। बट यहाँ पे चेक करो भाई, हमें जो है यहाँ पे fingerprint वाला ऑप्शन नहीं मिला है, ठीक है। तो कैसे मिलेगा उसके लिए तुम जो है यहाँ पे इस तरीके से देखने को मिल जाती है app lock, app hide, private safe, तो यहाँ पे क्लिक कर लो, इसको भी बैक कर दो, ये चीज़ नहीं तुम्हें करनी है, इस तरीके से बैक करो। अब आ जाती है बारी सिक्योरिटी, इस पे जाओगे तो यहाँ पे आप चेक करो कि आपको जो है कुछ इस तरीके से जो है काफ़ी डिफरेंट डिफरेंट फीचर्स देखने को मिलेंगी। तो यहाँ पे भी यदि तुम्हें fingerprint की ऑप्शन नहीं मिल रही तो लास्ट एंड फाइनल मैं आपको बता देता हूँ, इस तरीके से यहाँ पे आपको पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक्स देखने को मिल जाएगी। आप सभी चेक करो, मैं आपको जूम करके दिखा दे रहा हूँ यहाँ। तो भाई लोग जैसे आप सभी यहाँ पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अब आप सभी थोड़ा सा नज़र डालो यहाँ पे तीसरे नंबर पे जहाँ पे लिखा हुआ है fingerprint, यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे जो अपना पासवर्ड डालता हूँ। आप सभी चेक करो, मैंने दो fingerprint डाले हुए हैं। अब मैं बात कर लेता हूँ जिन लोगों के फ़ोन में जो है ये ऑप्शन नहीं आ रही तो इसका क्या है सोल्यूशन, ठीक है। तो देखो आपको क्या करना है, एक तो यहाँ पे रीज़न बता देता हूँ, यदि तुम अपने फ़ोन को रिपेयर करने के लिए देते हो, ठीक है, एंड वो जो जैसे कि डिस्प्ले रिपेयर करवानी है या फिर बैटरी रिप्लेसमेंट करवानी है, तो ऐसे में क्या होता है, जो रिपेयर वाला बंदा होता है सर्विस सेंटर जाते हो तो वो जो है तुम्हारी जो यहाँ पे सेंसर होती है जिसको fingerprint सेंसर बोलते हैं, उसकी चिप निकाल के then वो जो है यहाँ पे बैटरी डालेगा, फिर तुम्हारी कुछ भी उसके अंदर रिपेयर करनी थी वो करेगा। तो कहने का मतलब दोस्तों ये है कि रिप्लेसमेंट के दौरान या फिर रिपेयर के दौरान भी तुम्हारी जो fingerprint सेंसर हो वो निकाल ली जाती है, चिप होती जो, then आपको जो है उसको सेट किया जाता है, यानी कि जो प्रॉब्लम थी लाइक बैटरी डलवानी थी या फिर तुम्हें डिस्प्ले सही करवानी थी तब बाद में वो डाली जाती है। या फिर होता है कि दोस्तों वहाँ पे जो सही से सेट नहीं कर पाते हैं fingerprint सेंसर को, तो ऐसे में वो हट जाता है। बट मैं आपको बताऊंगा कैसे आप दोबारा लाएंगे, ठीक है। तो अभी मैं आपको यहाँ पे ये रीज़न बता दिया। एक और रीज़न है दोस्तों, अगर आप किसी भी कंपनी का फ़ोन यूज़ कर रहे हैं जस्ट उसकी सेटिंग पे जाके मैं आपको दिखाता हूँ, इस तरीके से मैं अपने दूसरा फ़ोन दिखाता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे जो मैं दूसरी स्क्रीन रिकॉर्डिंग दिखाने वाला हूँ, ये है मेरे पास यहाँ पे वीवो का डिवाइस, ठीक है। अब जिनके पास वीवो का फ़ोन है वो भी देख लो, जिनके पास अदर फ़ोन है तो वो भी देख लो। ऐसा नहीं कि भाई मैं यहाँ पे रियलमी एंड वीवो के लिए बता रहा हूँ, सभी के लिए बताने वाला हूँ, ठीक है। एंड यदि तुम्हारे में फीचर नहीं आती तो लास्ट में एक आपके लिए खुफिया ट्रिक है, ठीक है। तो यहाँ मैं इसको जो बाद में कर देता हूँ। तो आपको क्या करना है, इस तरीके सेटिंग्स पे जाओ भाई लोग। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपके फ़ोन में जो सॉफ्टवेयर अपडेट आई होती है, एक बार यहाँ पे भी निगाह मार लेना कि भाई कोई अपडेट आई या फिर नहीं। अगर आई है तो उसको अपडेट डेफिनेटली कर लेना, ठीक है। इस तरीके से चेक करो, यहाँ पे अपडेट आई हुई है तो इसको अपडेट कर लेना। अब बारी आती है दोस्तों, अगर आप जो है सब कुछ कर चुके हैं एंड आपको क्या करना है, नॉर्मली अपने डिवाइस को इस तरीके से दोस्तों मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले जाओ सेटिंग्स के ऊपर एंड यहाँ पे एक रीसेट नेटवर्क सेटिंग आती है, एक आती है डिफॉल्ट सेटिंग, मैं आपको बताता हूँ। इस तरीके से जाओ सर्च बार पे एंड यहाँ पे टाइप करो रीसेट, ठीक है। चिंता ना करो दोस्तों, मैं आपका कोई भी डिवाइस यहाँ पे जो फोटो वीडियो डिलीट नहीं करने वाला हूँ। यहाँ पे आपको टॉप पे ही देखने को मिलेगा रीसेट ऑल सेटिंग, तो इसमें आपका डेटा वगैरह डिलीट नहीं हो रहा है क्योंकि हम यहाँ पे फैक्ट्री रीसेट नहीं करें जिसमें आपका फोटो वीडियो सब डिलीट हो जाता है। हम नहीं, हम सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे रीसेट सिस्टम सेटिंग कर रहे हैं, ठीक है। तो इसको यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आप सभी चेक करो, यहाँ पे यार रीसेट ऑल सेटिंग, तो इसके ऊपर आपको क्लिक करके यहाँ पे जो है आप सभी चेक करो ऑप्शन आ रही रीसेट ऑल सेटिंग। जैसे ही क्लिक करेंगे, यदि आपने रिपेयर के लिए दिया था फ़ोन तो आपका जो है दोबारा से फीचर आ जाएगा। अगर नहीं आता तो रीसेट करने के बाद एक और है चीज़ जो कि कर लो, वो है कि अपने डिवाइस को रीबूट कर लो। जी हाँ दोस्तों, जिसको हम यहाँ पे रीस्टार्ट बोलते हैं, एंड तुम्हारे फ़ोन में यहाँ पे रीबूट की ऑप्शन आएगी तो उसको तुम रीबूट कर लो। जी हाँ दोस्तों, रीबूट करने के बाद आपकी जो ऑप्शन है सेटिंग्स में जाना, आपको जो है fingerprint lock का ऑप्शन देखने को मिल जाएगी। तो गाइस यदि मैं बात करूँ वीवो डिवाइस की, तो इसमें भी तुम सभी फ़ोन में जाके जो है इस तरीके से जाना, सिक्योरिटी या फिर प्राइवेसी, दो प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी दोनों में ही ऑप्शन जाके आपको चेक करनी है, ये ऑप्शन वहाँ पे अवेलेबल होगी fingerprint करके। दोस्तों ये है आज की वीडियो, आशा करता हूँ तुम्हें मैंने जो बहुत ही अच्छी तरीके से बता दिया है कैसे तुम्हें यहाँ पे fingerprint ऑप्शन नहीं शो करी तो करोगे। प्लस नेक्स्ट वीडियो में लाने वाला हूँ कैसे तुम किसी भी फोन के ऊपर अगर तुम्हारे फोन में फीचर डली नहीं है तो भी तुम इस फीचर को गेट कर सकते हो सकते हो। तो चैनल यार सब्सक्राइब करके रखो इस वाली वीडियो को वॉच करने के लिए। चलो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक यू सो मच.